मैंने सारा काम कर लिया है, अब मैं बिल्कुल फ्री हूँ। चिड़िया रानी, अब मुझे कहानी सुनाओ।
ठीक है, मैं तुमको कहानी सुनाती हूँ। एक गांव में एक किसान अपने दो बेटों और पत्नी के साथ रहता था। किसान बड़ा मेहनती था, लेकिन उम्र के साथ साथ वह बीमार होने लगा था। इसलिए उसने अपनी पत्नी परमिला को बुला करके कुछ कहा।
देखो परमिला, अब मेरी तबीयत सही नहीं रहती, बच्चे भी जवान हो गए हैं, इसलिए अब काम बच्चों को दे देना चाहिए।
क्या बच्चे यह काम संभाल लेंगे? मुझे तो वह बहुत छोटे लग रहे हैं।
हर माँ को उसका बेटा छोटा ही लगता है, लेकिन बच्चों की उम्र हो गई है, मेरी तबीयत भी सही नहीं रहती। कल को अगर मुझे कुछ हो गया तो दोनों भाई आपस में लड़ेंगे, इसलिए अच्छा यही है कि इनका बंटवारा कर देते हैं, इसमें ही उनका फायदा है। तुम क्या कहती हो?
ठीक है, जैसा आपको उचित लगे। देख लो आप अपने हिसाब से। आप जो कहोगे मैं तो आपके साथ हूँ।
ठीक है परमिला, कल शाम को दोनों बच्चों को बुला लो। अपनी जितनी भी ज़मीन है, जितना भी रुपया पैसा है, दोनों बच्चों को समान मात्रा में बांट देंगे बांट देंगे और उनका बंटवारा कर देंगे, ताकि आगे चलकर आपस में ना लड़ें। बच्चों, मैं चाहता हूँ तुम दोनों को बरोबर बंटवारा कर दिया जाए, जिससे तुम दोनों में कोई मतभेद ना हो, आगे चल कर के कोई लड़ाई झगड़ा ना हो, इसलिए तुम दोनों को बुलाया है। मैं अपनी सारी ज़मीन तुम दोनों को बरोबर हिस्से में दे रहा हूँ। जितनी मेरे पास जमा पूंजी है वह भी तुम दोनों को बरोबर दे रहा हूँ। ध्यान रखना, आगे कभी लड़ना मत, दोनों भाई प्रेम से रहना।
भाई बड़े प्यार से रहना। कभी किसी का बुरा वक्त आए तो दूसरा भाई उसका साथ देना, उसको अकेला मत छोड़ना। इसलिए मैंने और तुम्हारे पिताजी ने यह बंटवारा आज ही कर दिया है।
नहीं पिताजी, हम कभी नहीं लड़ेंगे। दोनों भाई बड़े प्रेम से रहेंगे। जिसका भी बुरा समय आएगा, दूसरा भाई उसका पूरा साथ देगा। हम कभी भी नहीं लड़ेंगे, आप चिंता मत करें।
जमीन दोनों के नाम करने के बाद किसान की और उसकी पत्नी की मृत्यु हो गई। भाई मोहन वह अपनी सारी जमीन को बेच करके व्यापार करने लगा, अच्छा पैसा कमाने लगा, साथ ही साथ उसे पैसों का घमंड भी आने लगा। लेकिन रमेश वह पिताजी की दी हुई जमीन पर ही खेती करता और वहीं मेहनत करके अपना जीवन गुजार रहा था।
एक दिन मोहन अपने दोस्तों के साथ रमेश के खेत पर गया और रमेश को देख करके ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा, उसकी हँसी उड़ाने लगा और बोला, रमेश तो खेत को बेच दे और कोई व्यापार कर, क्या मिट्टी में मिट्टी बना हुआ है।
अरे रमेश, तुम क्या इस खेतों में सारा दिन लगे रहते हो? धूप, छाँव, भूख, प्यास, किसी चीज़ का पता नहीं, बस मेहनत करते रहते हो। बेच दो इस खेत को और मेरी तरह कोई बढ़िया सा व्यापार कर लो। देखो, मेरे सारे दोस्त तुम पर हंस रहे हैं। छोड़ो इस खेती बाड़ी को।
नहीं मनोज भाई, मैं इन खेतों को नहीं बेचूँगा। यह पिताजी ने हमें दिए थे। तुम करो व्यापार, मुझे ये खेत ठीक है और मैं जहाँ हूँ वही ठीक हूँ। मुझे ज़्यादा धन की लालच नहीं है।
अरे छोड़ो, खेती बाड़ी में क्या पड़ा है? आओ मेरे साथ मिलकर व्यापार कर लो। इस खेत को बेच दो, बेच करके अच्छा व्यापार कर लोगे, अच्छा पैसा कमाओगे। वरना याद रखना मेरी बात, एक दिन बहुत पछताओगे कि कहाँ मिट्टी से मिट्टी होता रहा, व्यापार नहीं किया। मुझे देखो, मेरे पास हजारों दोस्त है, व्यापार है, पैसा है।
नहीं नहीं, मुझे नहीं करना व्यापार। मैं खेती बाड़ी कर लूँगा और अपने परिवार का लालन पालन कर लूँगा। मेरे लिए यही ठीक है, आप करो व्यापार।
मनोज को पैसों का बहुत घमंड था। उसके भाई ने जब उसकी बात नहीं मानी तो मनोज ने अपनी पत्नी और दोस्तों के साथ मिलकर के एक प्लान बनाया। जिस खेत में उसका भाई काम करता था, उसके भाई के खेत में जो नहर आती थी, उसने उस नहर को बंद करवा दिया। वहाँ एक बड़ी दीवार बना दी, जिससे उसके खेतों में पानी नहीं लगता था, जिससे रमेश बहुत दुखी हुआ। अपने भाई को बहुत कहा कि दीवार हटा लो, लेकिन उसके भाई ने दीवार नहीं हटाई और बोला, मेरे साथ आ जाओ, व्यापार कर लो। लेकिन रमेश नहीं गया।
देखो, मनोज भैया ने नहर बंद कर दी। नहर जहाँ से आ रही थी वहाँ बहुत बड़ी दीवार बना दी, जिससे अपनी फसलों को पानी नहीं लग रहा है। इस तरह से सारी फसल जल जाएगी, खराब हो जाएगी। हम अपने परिवार का गुजारा कैसे करेंगे? भैया को ऐसा नहीं करना चाहिए था।
हाँ बिल्कुल, भैया को यह नहीं करना चाहिए था, पर आपको पिताजी और सासू माँ की बात याद रखनी है। उन्होंने क्या कहा था कि किसी भी कारणवश दोनों भाइयों को लड़ना नहीं है। कोई बात नहीं, भैया ने जो किया सो ठीक है। भगवान पर भरोसा रखो, भगवान हमारे साथ अच्छा करेगा, कुछ ना कुछ जरूर अच्छा होगा। आप चिंता मत करो। चलो हाथ मुंह धो करके खाना खा लो।
भगवान ने रमेश की सुन ली। कुछ दिनों बाद अच्छी बरसात हुई, जिससे रमेश के अच्छी फ़सल हुई। रमेश ने भगवान को बारंबार धन्यवाद किया और फिर से काम में लग गया। लेकिन मनोज अभी भी उसी जिद पर अड़ा हुआ था कि इस ज़मीन को बेच दो और कोई अच्छा काम कर लो, व्यापार कर लो। लेकिन रमेश नहीं मान रहा था, जिसको चलते मनोज बहुत गुस्सा हुआ और कई प्रकार के प्लान बनाने लगा, जिससे इसकी खेती खत्म हो जाए और यह व्यापार करने लग जाए। लेकिन इसके बीच में ही कुछ अलग हुआ। मनोज का व्यापार बहुत घाटे में जाने लगा।
हमारा तो सब कुछ बर्बाद हो चुका। इतना बड़ा घाटा लगा है जो शायद कभी पूर्ति हो ही नहीं सकता। क्या करें, कहाँ जाएँ, किसको क्या कहें, कुछ समझ नहीं आ रहा। सारा पैसा खत्म हो गया, घर में खाने को अनाज भी नहीं है।
रमेश और उसकी पत्नी को जब इस बात का पता चला, वह दोनों बहुत दुखी हुए। उसकी पत्नी ने रमेश को तुरंत मनोज के घर भेजा। मनोज और उसकी पत्नी बहुत दुखी हो रहे थे। कुछ नहीं दिख रहा था, क्या करें, कहाँ जाएँ। इतना बुरा हाल था कि घर पे खाने का अनाज भी नहीं है। रमेश दौड़ता हुआ मनोज के घर आया और आकर के बोला, चिंता मत करो, मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ। कोई बात नहीं, दिन है, अच्छे नहीं रहे तो बुरे भी नहीं रहेंगे। यह सुनकर मनोज फूट फूट कर रोने लगा और उसकी पत्नी भी बहुत शर्मिंदा हुई।
फिर वो हँसी खुशी दोनों भाई और उनकी पत्नियाँ एक साथ रहने लगे। सभी मिलकर खेती करते और आराम से अपना जीवन व्यतीत करने लगे।